हलो फ्रेंज, वेलकम दूशितर्स की जरान आज हम बनाएंगे एकदम हेल्दी सलाड शुरू करते हैं हम रोटीन सलाड बनाना उसके लिए मैंने एक पैन गरम करने के लिए रख दिया है उसमें मैं करीब 1 टी स्पून जितना अलीव ओईल डाल रही हूँ अब हम इसमें 1 बाउल जितने बॉयल चिक्पीज है वो डालेंगे चिक्पीज को बॉयल करते समय मैंने उसमें नमक नहीं डाला था तो अब ने उसमें डाल रही हूँ बहुत ही थोड़ा वनफोर्थ टीस्पून से भी थोड़ा कम Salt वनफोर्थ टीस्पून जितना रचिली पाउडर वनफोर्थ टीस्पून से थोड़ा कम Black Pepper पाउडर एंड पिंच ओप रोस्केट जीरा पाउडर अब इन सबको हम अच्छे से सबी चिकपीज पे ये कोट हो जाए ऐसे मिक्स कर देंगे अगर आपको थोड़ा ज्यादा मसालेदार पसंद हो तो आप इसमें थोड़ा और चिली पाउडर डाल सकते हो तो ये हो गया है इसमें से सारा पानी भी एकदम ड्राई हो गया है तो ये बदाबर है हम टू टेबल स्पून बॉइल कॉन डालेंगे वन टेबल स्पून पनीर टू टेबल स्पून चॉप्ट ओन्यान टू टेबल स्पून कुकुमबर टू टेबल स्पून टॉमेटो अब इसमें हम सब मसाले करेंगे तो पहले हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा रैट चिली पाउडर, पींच से थोड़ा ज्यादा, एकदम पींच सॉल्ट, क्योंकि हमने चिकपीज में भी सॉल्ट डाला हुआ है, और इसमें हमने थोड़ा चाट मसाला भी डाला है, तो सॉल्ट हम थोड़ा कम ह एंड थोड़ा सा रॉस्टेड चीरा पाउडर इसमें हम डालेंगे 1 टी स्पून जितना अलिव ओई एंड 1 टेबल स्पून लेमन जीूस तो इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब हमने जो चिक्पीस बनाए थे वो हम इसमें डाल देंगे तो ये हमारा एकदम हेल्दी, क्वीक और इजी समर के लिए एकदम परफेक्ट प्रोटीन से भरपूर ये सलाड हमारा रेडी है इसमें आप चाहो तो चॉप्ड कोरियंडर भी डाल सकते हो इसे हम सब करेंगे तो तयार है आज की हमारी एकदम एजी एंड टेस्टी एंड हल्दी रेसिपी एंजोई